Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूँ विभा, कैसे हैं आप सब? और ये देखिए, मैं अपने बगीचे से फूल तोड़ के ले आई हूँ। कैसा लग रहा है? तो आज मैं क्या करने वाली हूँ, कुछ ज़्यादा नहीं, कुछ ख़ास नहीं, बस शाम का नाश्ता तैयार करेंगे आज। हम सुबह तो अच्छे से नाश्ता कर लेते हैं और शाम की चाय का टाइम होता है, बहुत लोग नहीं पीते हैं और बहुत लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होती है शाम की चाय। तो उस समय हमारे पास कुछ नहीं होता, तो हम ऐसे ही चाय पी लेते हैं या फिर कुछ तला भुना खा लेते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, तला भुना हेल्थ के लिए उतना अच्छा है नहीं, लेकिन कभी-कभी चलता है सब कुछ। आज मैं आपको एक नमकीन बनाना बताऊंगी। ज़्यादातर लोगों को आती होगी, ऐसा कुछ नया और बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन हाँ, कम तेल में एक ऐसी नमकीन जो चाय के साथ, शाम के चाय के साथ आप एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए किचन में चलते हैं।
फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मूंगफली के दानों और चूड़ों से बनी हुई नमकीन। तो थोड़ा सा हमने तेल यहाँ गरम कर लिया है, बहुत ही थोड़ा सा तेल लेना है और मूंगफली के दाने उसके जब तेल गरम हो जाए तो डाल के अच्छे से चला लें। थोड़ा सा पक जाए, कच्चापन ना रहे इनमें, वरना सारा टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो अच्छे से इनको भून लीजिए। और यहाँ मूंगफली भुन गई है तो उसको निकाल लेते हैं। और जो तेल बचा है थोड़ा सा, बस उसी में हम डालेंगे थोड़ी सी करी पत्ता। हमारे पौधे में बस ऐसे ही मुलायम सी कोपलें निकल रही हैं तो वही यूज़ कर रहे हैं हम, वो डाल लेंगे। और उसके बाद डाल देंगे इसमें चूड़ा। जितनी मात्रा में आपको नमकीन तैयार करनी है उतना चूड़ा डाल लीजिए। ये काफ़ी दिन चल जाती है नमकीन। आप एयर टाइट डिब्बे में रखिए क्योंकि इसमें बारिश का मौसम है। गर्मियों में तो कैसे भी हम रख देते हैं तो चीज़ें चल जाती हैं, पर बारिश में थोड़ा सा संभाल के चीज़ें रखनी पड़ती हैं क्योंकि नमी से मुलायम हो जाएंगी ये। तो अगर अच्छे से बंद करके डिब्बे में रखेंगे तो ये हफ्ते दस दिन आपकी नमकीन काम में आएगी। बस इस, क्योंकि इसमें तेल बहुत कम डाला गया है, तेल में फ्राई भी नहीं किया गया है, बहुत थोड़े से तेल में इसको भूना जा रहा है, तो थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा लगेगी, ज़्यादा देर तक आपको भूनना पड़ेगा। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है जीरा पाउडर, भुना है जीरा पाउडर मेरे पास था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। बहुत ज़्यादा इसमें कुछ डालना है नहीं।
बस जीरा पाउडर और ये है मेरा चाट मसाला। थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है, चटपटा सा तो चाट मसाला डाल लेंगे इसमें। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर और नमक। थोड़ी सी लाल मिर्च आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ अमचूर पाउडर डाला जा रहा है। और बस, लेकिन ध्यान रखिए कि इसको चलाते रहिए, वरना नीचे पहले तो भारी तले का कोई बर्तन हो, कढ़ाई है तो आप उसी में इसको बनाइए, वरना बहुत जल्दी नीचे से जलने लग जाएगी। और आपको चलाते रहना है बराबर, ताकि ये अच्छे से कुरकुरा भुन जाए। अब यहाँ ये थोड़ी सी लाल मिर्च मैंने डाल ली है। लाल मिर्च आप पसंद ना करें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं थोड़ी सी, और अगर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं मिर्च। लेकिन इसको अच्छी तरह भूनना है क्योंकि तेल इसमें बहुत कम यूज़ हुआ है तो आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। और बस नमक पड़ गया। अब इसमें और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक चीज़ मैं भूल गई, यहाँ पे थोड़ी सी चीनी भी हम डालेंगे। जो टेस्ट है खट्टे मीठे का वो बैलेंस हो जाएगा। बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालनी है, आपको नहीं डालनी है, आपको चीनी पसंद नहीं है आप मत डालिए, लेकिन अगर थोड़ी सी चीनी इसमें आप डालेंगे तो टेस्ट इसका बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी चीनी भी डाल रही हूँ और बस अच्छे से भून लीजिए, आपकी नमकीन तैयार हो गई है। और बस हमारे पास जो भुने मूंगफली के दाने हैं हम वो डाल देंगे। और लीजिए तैयार हो गई कुरकुरे चूरे वाली नमकीन। आराम से जब भी हल्का फुल्का कुछ क्रेविंग हो आपको कि भूख सी लग रही है, आप इसको खा सकते हैं और चाय के साथ तो बहुत ही अच्छी लगेगी। इन सबको अच्छे से मिला लीजिए और आपकी नमकीन खाने के लिए तैयार है। चाय बनाइए और नमकीन लीजिए और मौसम का लुत्फ़ उठाइए। वैसे हम लोगों के यहाँ तो एक ही दो दिन बारिश हुई है इधर, और बारिश अब हो ही नहीं रही है। बारिश का इंतज़ार ही कर रहे हैं हम लोग। रोज़ बादल आते हैं चले जाते हैं, बारिश नहीं होती, लेकिन फिर भी चाय के साथ ही अच्छी लगेगी।
तो गाइस नाश्ता मेरा हो चुका है तैयार और आप लोग भी इसे बना के ज़रूर खाइए। ये बहुत कम तेल में बन जाता है, थोड़ी मेहनत ज़्यादा लगती है, भूनना ज़्यादा पड़ता है चूड़े को, लेकिन बहुत कुरकुरा हो जाता है। बहुत सारे लोग नमकीन बनाते हैं चूड़े की और और तेल में अच्छे से तल देते हैं उसको, डीप फ्राई करते हैं या जो आलू के लच्छे होते हैं वो डीप फ्राई कर लेते हैं, कॉर्नफ्लेक्स वो डीप फ्राई कर लेते हैं और फिर नमकीन ज़ाहिर सी बात है बहुत सारा तेल पड़ जाता है तो तला भुना अच्छा भी लगता है खाने में। लेकिन जो ये नाश्ता है ये हेल्दी है, इसमें तेल बहुत कम यूज़ किया गया है और खाने में भी अच्छा लगता है। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को लाइक करिए और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करिए। पूरा घर में इस समय कपड़े फैले हैं, बारिश का लग रहा था और कपड़े सब अंदर फैला दिए हैं, उनको भी फटाफट उठा लेते हैं और आप लोग वीडियो एंजॉय करिए। Thank you so much.